सर्वाइकल कैंसर बेहद गंभीर है और जानलेवा भी, जो लेडीज़ में होता है। लेडीज़ में सबसे ज़्यादा होने वाले cancer में ये दूसरे नंबर पर आता है। ग्लोबोकैन की रिपोर्ट के अनुसार 2020 में सर्वाइकल कैंसर के टोटल छः लाख चार हज़ार सौ केसेज आए। उनमें से तीन लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ इकतीस लोगों की मौत हो गई, यानी लगभग 50 परसेंट से ज़्यादा लोगों की मौत हुई। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको सर्वाइकल कैंसर की पूरी जानकारी देने वाली हूँ। इसके कारण, लक्षण, रोकथाम और किन लोगों को इसका खतरा ज़्यादा रहता है। स्पेशलिस्ट कहते हैं कि इंडियन लेडीज़ में ज़्यादातर केसेस सर्वाइकल कैंसर के ही होते हैं। आखिर क्या कारण है सर्वाइकल कैंसर का? स्पेशलिस्ट का कहना है कि ये वीक इम्यूनिटी या फिर एक से ज़्यादा सेक्स पार्टनर का होना या इम्यूनोसप्रेसिव दवाओं के ज़्यादा इस्तेमाल और लगातार कई सालों तक कॉन्ट्रासेप्शन पिल्स लेने के कारण होता है। इसके अलावा स्मोकिंग भी इस तरह के कैंसर के खतरे को बढ़ावा देता है। फ्रेंड्स, अधिकांश लोगों की लाइफ में कभी ना कभी एचपीवी का इन्फेक्शन ज़रूर होता है, पर उन्हें पता ही नहीं चलता क्योंकि उनकी इम्यूनिटी अच्छी होती है। इम्यूनिटी इस तरह के वायरस से फाइट करके उन्हें ख़त्म कर देता है। इसलिए हम सबको हमेशा अपनी इम्यूनिटी पर ही फोकस करना चाहिए। दोस्तों, वैसे किसी भी कैंसर का अगर शुरुआत में पता लग जाता है तो उसका इलाज काफ़ी आसान हो जाता है, पर अनफॉर्चुनेटली डॉक्टर्स का कहना है कि सर्वाइकल कैंसर का कोई भी शुरुआती लक्षण नहीं है। इसके लक्षण तब दिखते हैं जब कैंसर अपने एडवांस स्टेज में पहुंच चुका होता है। इसलिए रेगुलर चेकअप और awareness ही इस कैंसर का एकमात्र इलाज है। वैसे महिलाओं को थोड़ा अवेयर रहने की ज़रूरत है। उन्हें ध्यान देना है कि फिजिकल रिलेशन बनाने के बाद ब्लीडिंग या पीरियड्स के दौरान नॉर्मल से ज़्यादा ब्लीडिंग या फिर हमेशा वीकनेस महसूस हो तो उन्हें डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। सर्वाइकल कैंसर के खतरे को कम करने के लिए सबसे ज़रूरी है स्वच्छता और जागरूकता, यानी क्लीनलीनेस एंड awareness. सफाई न रखना, जागरूकता की कमी और समय पर स्क्रीनिंग न होने के कारण रूरल एरिया में सर्वाइकल कैंसर के मामले ज़्यादा मिलते हैं। इसके अलावा वैक्सीन भी 70 परसेंट तक सर्वाइकल कैंसर से प्रोटेक्ट करती है। दोस्तों, सर्वाइकल कैंसर को डायग्नोज करने के लिए दो टेस्ट किए जाते हैं, पैप स्मीयर टेस्ट और एचपीवी टेस्ट। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।